मंदिर न्यास शिरीर लक्षमी नरायन मंदिर बिलासपुर ने शिपरात्री महोचप को लेकर तयारियां शुरू कर दी हैं मंदिर परिसर में सदर रामेश्वर दास की अध्यक्ष्टा में बैटक आयोजित कर महोचप की रूप रेका तयार की गए जिसमें निरने लिया गया कि दो मार्च से बारा मार्च तक शिप पुरान कथा का आयोजन होगा जबकि ग्यारा मार्च को बिशाल शोभा यात्रा निकाली जाएगी जिसमें विविन समाजिक पर धार्मिक संसाओदारा मनमोहक जांकियां प्रस्तुत की जाएगी बहीं 12 मार्च को पूर्ण आहुती के बाद विशाल बंडारा होगा साथ ही ये भी सुनिशित किया गया कि शिपरातरी महुत्सप के सभी कारेकरम COVID-19 के नीमों के मद्य नजर होगे बंडारे के दुरान विवस्ताओं को बहतरीन तरीके से चलाने के लिए बकाइदा पुलिस टीम तेनात की जाएगी बैठे के दुरान शिपरातरी महुत्सप को लेकर विविन कमीटियों का कटन भी किया गया और सभी की जिम्मेबारे सुनिश जित की गई सदर रामेश्वर दास ने बताया कि इस पार शिपरातरी महुत्सप का आयोजन मंदिर न्यास्वरा धुमधाम से किया जाएगा जिसे लेकर बैठक आयोजित की गई जिसमें महुत्सप के सफल आयोजन को लेकर चर्चा की गई और उपस्तित सदस्यों के सुजाब भी होंगे उनके कोविट-19 के निमो को पूरा ध्यान में रखा जाएगा आज लक्षमी नारायन मंदिर में शिवरातरी महुत्सप मनाय जाने के लिए लक्षमी नारायन मंदिर ट्रस्ट की मीटिंग बुलाई गई थी और इसमें हमने शिवरातरी परवपर किस तरह से यहां आ प्रांकिया निकारी जाएगी और बंडारा होगा और इसमें पूर्ण होती भी डाली जाएगी तथा इसमें जग एनुस्ठान और किरतन होंगे इसमें खास तार से इस बात पर चर्चा की गई कि यह सभी आयोजन जो हैं वो कोविट-19 के निमों का पालन करते हुए की और साफ सफाई के लिए सेनिटाइजेशन के लिए हमने ई-ओ-म-सी को आदेश कर दिये हैं कि वो यहां पे साफ सफाई रखे और सेनिटाइजेशन रेगुलर करते रहें और यहां से जितना भी गार्वज बगएर है वो यहां से उठाते रहें और साथ में मंदिर की और इसमें साथ के साथ सजावट के साथ इसको थोड़ा और इसको रेनोवेशन करने के लिए भी हमने कहा है